नमो बुद्धाय, जय भीम, जय भारत, जय संविधान, जय जौहार। दोस्तों, मैं 29 अक्टूबर 2022 को नागपुर की दीक्षा भूमि आ रहा हूँ। मुझे ये बताते हुए बेहद खुशी हो रही है कि संविधान रक्षक दल के माध्यम से पूरे देश के अंदर एक आह्वान चलाया गया कि हमें भारत के संविधान की रक्षा करनी है। जिस तरह हम देख रहे हैं पूरे देश के अंदर दलितों, पिछड़ों, आदिवासियों, अल्पसंख्यकों के ऊपर एक के बाद एक हमले हो रहे हैं, कोई बोलता नहीं है। हमें हर जुल्म के खिलाफ, किसी भी व्यक्ति के साथ जुल्म हो उसकी आवाज़ को उठाना है। आज इस नफ़रत के वातावरण में देश को अगर कोई बचा सकता है तो वो भारत का संविधान है। भारत के संविधान को बचाने के लिए देश के कोने-कोने से बहुजन समाज के लोग लगे हुए हैं। नागपुर की दीक्षा भूमि में आने वाली 29 अक्टूबर 2022 को दलित पैंथर्स की 50वीं वर्षगांठ है और आप सब जानते हैं मिशन जय भीम के माध्यम से पूरे देश में दलितों, पिछड़ों, आदिवासियों, अल्पसंख्यकों के हक की लड़ाई जारी है। भारत के संविधान को बचाने की लड़ाई जारी है। इस लड़ाई में दलित पैंथर का भी बहुत बड़ा रोल है। तो आइए, मैं Nagpur Dikshabhumi उस आयोजन में सुबह 10 बजे पहुंच रहा हूं और आपसे आह्वान है, आप भी आइए, क्योंकि ये लड़ाई मानवता की है, ये लड़ाई भारत को बचाने की है। क्योंकि भारत तब बचेगा जब भारत का संविधान बचेगा। और मेरा ये मानना है कि संविधानवादी लोगों को संविधान को ही धर्म के रूप में स्वीकार करना होगा, क्योंकि धर्म के नाम पर बंटना, जाति के नाम पर बंटना देश को कमज़ोर करेगा। आइए हम सब लोग मिलके संविधान को ही अपना धर्म माने और हम सब लोग संविधानवादी बने। मनुवाद देश के लिए खतरा है, जातिवाद देश के लिए खतरा है। इस जातिवाद को जड़ से ख़त्म करने का हमने संकल्प लिया और उसी कारवां को आगे बढ़ाने के लिए 29 अक्टूबर 2022 को दलित पैंथर्स के 50वीं वर्षगांठ पर मैं Nagpur Dikshabhumi आ रहा हूं और आप सबसे आह्वान है, आप सब लोग भी आइए, हम सब लोग मिलके इस मानवतावाद के लिए, संविधानवाद के लिए, भारत को बचाने के लिए और बाबा साहेब की 22 प्रतिज्ञाओं के साथ एक 23वीं प्रतिज्ञा मैं आज और जोड़ता हूं। वो 23वीं प्रतिज्ञा है, हमारा धर्म संविधान होगा। संविधानवाद को ही हम सर्वोपरि रखकर आगे बढ़ेंगे। और बौद्ध का धम्म, चूँकि धर्म और धम्म में अंतर है, बुद्ध के धम्म से मानव कल्याणकारी जो जो समता, स्वतंत्रता, बंधुता, न्याय, प्रज्ञाशील, मैत्री, इस रास्ते पर चलकर पूरे दुनिया में शांति और मानवता का संदेश हम लोग मिलकर देंगे। मैं भी आ रहा हूँ, आप भी आइए। 29 अक्टूबर 2022 सुबह 10 बजे Nagpur Dikshabhumi. नमो बुद्धाय, जय भीम, जय जोहार, जय संविधान।